हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे, जिसका नाम है medical jankari purpose, जहां पे हम देखते हैं दवाइयों के रिव्यू और उसके बारे में हम सब कुछ hindi में डिटेल में जानते हैं। सो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे olanzapine tablet के बारे में। ये होता क्या है, किस लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, किस तरीके से इसका इस्तेमाल किया जाता है, सारी चीज़ें हम इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, वीडियो स्किप करके बिल्कुल भी ना देखा करें। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमेशा मैं आपको सलाह देती हूँ कि कोई भी दवा ऐसे इस्तेमाल बिल्कुल भी ना कर लें, डॉक्टर की सलाह लें, उसके बाद ही कोई दवा इस्तेमाल करें। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं ओलनज़ेपाइन के बारे में। तो ओलनज़ेपाइन जो होता है एक तरीके का टेबलेट होता है जो कि मेडिकल स्टोर पे बड़े ही आसानी से आपको किसी भी मार्केट में मिल जाएगा। इसकी जो एमजी होती हैं कुछ इस तरीके से आपको मिलेंगी, ढाई एम जी की मिलेगा और साढ़े सात एम जी की, दस एम जी की, बीस एम जी की, इस तरीके से एम जीज़ में मिलती हैं। और बात कर लेते हैं इसके बारे में, ये होता क्या है ओलनज़ेपिन टैबलेट। तो ये एक तरीके की एंटी साइकोटिक दवा होती है जो कि मानसिक रोगों के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। बात कर लेते हैं इसके यूजेस के बारे में। इसका जो है इस्तेमाल सिज़ोफ्रेनिया में होता है या फिर बाइपोलर डिसऑर्डर में होता है। अगर अब आप सोचेंगे कि सिज़ोफ्रेनिया क्या होता है, तो सिज़ोफ्रेनिया एक तरीके की क्रोनिक मानसिक बीमारी होती है जो कि इसमें कुछ पॉजिटिव और कुछ नेगेटिव सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, तो उसे ठीक करने के लिए इस दवा का इस्तेमाल होता है। अब आप कहेंगे ये पॉजिटिव और नेगेटिव सिम्टम्स क्या होते हैं। अगर जो सिज़ोफ्रेनिया सक्रिय होता है तो इसके लक्षणों में जैसे कि भ्रम, मति भ्रम, सोचने की क्षमता, अव्यवस्थित भाषण, प्रेरणा की कमी जैसे कुछ लक्षण ऐसे दिखाई देते हैं। और इससे ठीक करने के लिए अगर इस दवा का अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको लक्षणों में जो ये लक्षण हैं ठीक होते हुए दिखाई देंगे। बात कर लेते हैं कि सिज़ोफ्रेनिया के पॉजिटिव और नेगेटिव सिम्टम्स जो है किस तरीके से होते हैं। तो अगर सिज़ोफ्रेनिया पॉजिटिव है तो उसमें लक्षण जैसे कि व्यवहार और विचार में बहुत ज़्यादा भ्रम, मति भ्रम, ये सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। और अगर सिज़ोफ्रेनिया जो है नेगेटिव होता है तो उसमें क्या दिखाई देता है कि जो लोग होते हैं वो दुनिया से पीछे जाते हुए नज़र आते हैं, मतलब उनको दुनिया में कोई इंटरेस्ट नहीं होता है, ना ही कोई सोशल मीडिया पे कोई इंटरेक्शन होता है, ऐसी कोई भी चीज़ें नहीं होती हैं जिनमें उन्हें कोई इंटरेस्ट रहता। तो ये सारी चीज़ें इसमें नेगेटिव में देखने को मिलती हैं। तो इस तरीके से कुछ इसके यूजेस हैं, इन सारी चीज़ों में इस दवा का इस्तेमाल होता है। इसका इस्तेमाल मेनिया जैसी बीमारी में भी होता है। मेनिया क्या होता है कि उसमें इंसान पल भर में बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है और एक ही पल में बहुत ज़्यादा अपने आप को दुखी महसूस करता है। तो ये इस बीमारी में भी इसका इस्तेमाल होता है। और ये बीमारी किस किससे होती है? बाईपोलर जैसी बीमारी से ये होती है। तो दोस्तों, ये है इसके कुछ मोटे मोटे यूजेस। इस, इन सारी बीमारियों में इनका इस्तेमाल होता है। डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस पे इस दवा का इस्तेमाल कहीं और भी कर सकता है। बात कर लेते हैं इसके डोजेज के बारे में। तो जान लेते हैं इसे कब, कैसे और लेना होता है। तो इसे खाना खाने के पहले या खाना खाने के बाद आप इसे ले सकते हैं। और बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में। तो डोज हमेशा रोगी के उम्र, एज और उसकी कंडीशन पे डिपेंड होता है। डॉक्टर आपको इसे पाँच एमजी से बीस एमजी तक पर डे प्रिस्क्राइब कर सकता है। तो ये है इसके डोज और लेने का तरीका। बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। दोस्तों, इसका जो साइड इफ़ेक्ट होता है, अगर आप इसे ले रहे हैं तो आपको मुंह सूखना जैसा महसूस होगा, कॉन्स्टिपेशन हो सकता है और आपको बहुत ही ज़्यादा इसमें प्रोलैक्टिन की मात्रा जो है बढ़ जाती है और इस दवा को लेने से वेट गेन होता है, यानी वेट भी बढ़ता है। तो ये सारे इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। इसके या इसके अलावा अगर आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट हो तो फर्दर दवा को इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें, स्टॉप कर दें, अपने डॉक्टर से सलाह लें, उसके बाद ही इसका इस्तेमाल करें। सो दोस्तों, ये था आज का वीडियो, इसके बारे में हमने जाना। I hope दोस्तों आपको वीडियो में कुछ समझ में आया हो और वीडियो थोड़ी भी नॉलेजेबल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। चैनल पे आए हैं तो पहली बार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना प्यार दिखाएं और वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं आप अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, किसी के साथ आप इसे शेयर कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, मिल, मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट मेडिसिन के रिव्यू के साथ, उसकी जानकारी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बाय बाय, जय हिंद।